जय महादेम मित्रो कैसे हैं आप सब मुझे उमीद है आप अच्छे होंगे एबं मजे में होंगे मित्रो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने बाला हूँ कि यू नाम बाले जातक एबं के नाम बाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए मित्रो यदि आप ये जानना चाहते हैं तो वीडियो आपको सुनना चाहिए तो आईए अब वीडियो की सुरुआत करते हैं मित्रो यू नाम वाले जातक एबम के नाम वाले जातक यदि किसी भी प्रकार के शंबंध में आते हैं तो आप दोनों के बीच में एक समानता बहुत ज्यादा होती है इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीबन में एक दुसरे की बातों को एक दुसरे के विचारों को ये बहुत ज्यादा महत्त देते हैं एबम कभी भी अपने जीवन में एक दुस्रे की बातों के शामने में एक दुस्रे के विचारों के सामने में अपनी बातों को जयादा महत्तु देना ये पसंद नहीं करते हैं। एबं हमेशा अपने जीवन में, अपने जीवन साथी की बातों को, उनके विचारों को सबसे पहले एबं सबसे जयादा महत्तो देते हैं. मित्रो इसके अलाबा यदि हम के नाम बालों की बात करे तो के नाम बाले जो भी जातक होते हैं वो हमेशा अपने जीवन में अपने आने बाले समय के प्रती बहुत ज्यादा इमानदार होते हैं ये कभी भी अपने जीवन में अपने वर्तमान समय को या अपने आने वाले समय को बरबाद करना अपने समय का मिस्यूज करना ये पसंद नहीं करते हैं लेकिन इसके अलाबा इस नाम के जो भी जातक होते हैं वो शुभाब से थोड़े बहुत क्रोधी थोड़े बहुत गुश्यल होते हैं एबम ये अपने क्रोध के सामने में अपने गुश्य के सामने में किसी और इंसान की बातों को किसी और इंसान के विचारों को जयादा महत तो देते हैं, वैसे इसके अलाबा यदि हम यू नाम बालों की बात करें तो यू नाम बाले जो भी जातक होते हैं, इनको हमेशा अपने जीबन में जो खिम लेना, रिस्क लेना बहुत ज्यादा पसंद होता है, ये कभी भी अपने जीबन में किसी भी काम को करने में जयादा समय देना, किसी भी काम को करने में जयादा वक्त देना ये पसंद नहीं करते हैं लेकिन मित्रो आपको बता दे इस नाम के जो भी जातब होते हैं वो शोभाब से थोड़े बहुत स्वार्थी थोड़े बहुत मतलवी होते हैं एबम ये अपने जीवन के यात्रा में, अपने श्वार्थ के सामने में, अपने मतलब के सामने में, किसी और इंसान की बातों को, किसी और इंसान के विचारों को ज्यादा महत्तु नहीं देते हैं। मित्रो यू नाम वाले जातक एबम के नाम वाले जातक इन दोनों के बाड़े में इतनी बाते जानने के बाद यदि हम ये जानना चाहें कि आपको शादी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए मित्रो आप दोनों के बीच में जो शंबंध बनेगा वो बहुत जयादा मजबू पूत रहेका याने कि आपको शादी अवस्य करनी चाहिए मित्रो मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा साथ में एस्टरो मंदिर को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा एबं वीडियो के नीचे में जय मादुरुगे आप कमेंट अवस्य करते एबं वीडियो हर जगह से यार करते तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवा